नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पहाड़ी मंदिर पहुँचे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, बोले पहाड़ी बाबा की तरह बना रहे राज्यपाल का आशीर्वाद। Jharkhand में पूरे धूमधाम से महाशिवरात्रि का त्यौहार मनाया गया। विश्व प्रसिद्ध बाबा बैद्यनाथ की नगरी देवघर के अलावा Jharkhand के अलग अलग हिस्सों में भी शिवालय है, जहां सुबह से ही पूजा अर्चना की गई। बता दें, राजधानी Ranchi के पहाड़ी मंदिर में भी हर साल देवघर की तरह शिव बारात निकाली जाती है। इस बार भी शिव बारात निकाली गई। इसमें Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन खुद शामिल हुए। इस दौरान श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ पड़ी थी। बता दें, सीएम हेमंत सोरेन के साथ साथ Jharkhand के राज्यसभा के सांसद महुआ मांझी और अन्य लोग भी पहाड़ी मंदिर पहुँचे थे। इस अवसर पर मुख्यमंत्री श्री सोरेन ने शिव बारात के आयोजन के लिए पहाड़ी बाबा मंदिर कमेटी की तारीफ की। शिव बारात में शामिल होने के लिए पहुँचे सीएम हेमंत सोरेन ने मंच पर भगवान शिव और मां पार्वती की आरती भी की, उनका आशीर्वाद लिया। साथ ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Jharkhand वासियों को महाशिवरात्रि की शुभकामनाएं दी। मौसम केंद्र Ranchi की ओर से बताया गया है कि डाल्टनगंज का उच्चतम तापमान 31 डिग्री हो गया है, जो राज्य में सबसे ज़्यादा है। वहीं गढ़वा का न्यूनतम तापमान राज्य में सबसे कम रहा है। यहाँ न्यूनतम तापमान 12.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। आने वाले अगले पाँच दिनों तक न्यूनतम तापमान में बड़े बदलाव की उम्मीद नहीं है, लेकिन 19 फरवरी को Jharkhand के दक्षिणी हिस्से यानी पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और सिमडेगा में आंशिक बादल छाए रहेंगे। इसके बाद 20 से 22 फरवरी तक सुबह में कोहरा या धुंध छाया रहेगा, बाद में आसमान साफ हो जाएगा। बता दें, राजधानी Ranchi के मौसम की बात करें तो Ranchi स्थित मौसम केंद्र ने कहा है कि न्यूनतम तापमान जो 18 फरवरी को 14 डिग्री सेल्सियस रहा है। बाजार शुल्क पर पुनर्विचार के लिए झामुमो व कांग्रेस नेताओं ने सौंपा ज्ञापन। Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन से शनिवार को Jharkhand मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता व राज्य समन्वय समिति के सदस्य विनोद कुमार पांडे, फागू बेसरा एवं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर व महानगर कांग्रेस अध्यक्ष कुमार राजा ने मुलाकात की और Jharkhand राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक 2022 को लेकर ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन के माध्यम से उन्होंने मुख्यमंत्री से बाजार शुल्क से संबंधित विधेयक में दो प्रतिशत टैक्स के अधिरोपण पर पुनर्विचार करने का आग्रह किया। उन्होंने मुख्यमंत्री को बताया कि केंद्र सरकार के जीएसटी इत्यादि में वृद्धि जैसी जनविरोधी नीतियों के कारण पूर्व से ही राज्य और देश की जनता महंगाई से त्रस्त है। पिछली सरकार में मर्ज हुए स्कूलों को फिर से खोलने की कवायद शुरू। शिक्षा विभाग ने राज्य में पिछली सरकार के कार्यकाल में मर्ज किए गए सरकारी स्कूलों को फिर से खोलने की कवायद शुरू कर दी है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निर्देश पर जिलों से स्कूलों को दोबारा खोलने को लेकर आवश्यकता का आकलन करते हुए रिपोर्ट मांगी गई थी।
बता दें, जिलों से जिन स्कूलों को फिर से खोलने का प्रस्ताव आया है, उन स्कूलों के पोषक क्षेत्र में छः से चौदह वर्ष के बच्चों की संख्या, स्कूल से बाहर रह गए बच्चों की संख्या, निकटतम स्कूल की दूरी, स्कूल भवन की मौजूदा स्थिति और स्कूल की भौगोलिक स्थिति की जानकारी देने को कहा गया। सबसे अहम बात यह है कि मर्ज के बाद बंद हुए स्कूल को दोबारा शुरू करने के लिए संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला शिक्षा अधीक्षक को प्रमाण पत्र देना होगा। पलामू हिंसा, पांकी में नहीं निकली शिव बारात। पलामू के पांकी में 15 फरवरी को दो समुदायों के बीच हुई हिंसा के बाद से चौथे दिन भी धारा 144 लागू है। बता दें, इंटरनेट सेवा भी बंद है, हालाँकि स्थिति सामान्य है। पुलिस पूरी तरह चौकस है। इसके बाद भी यहाँ वर्षों की पुरानी परंपरा कायम नहीं हो रह सकी, शिव बारात नहीं निकाली जा सकी। पांकी सहित आसपास के इलाके में महाशिवरात्रि के अवसर पर लगने वाली मेला भी नहीं लगे। बता दें, पांकी के शिव मंदिर में एक साथ मात्र पाँच लोगों को ही पूजा के लिए अंदर जाने की अनुमति दी गई। महाशिवरात्रि के अवसर पर लगभग नहीं के बराबर श्रद्धालु मंदिर पहुँचे। वहीं चतरा सांसद सुनील कुमार सिन्हा ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि पांकी के निंदनीय घटना के बाद राज्य सरकार तुष्टिकरण की राजनीति कर रही है। ये प्रशासनिक चूक है, उसे छिपाने के लिए सब हो रहा है। सीपी राधाकृष्णन ने राज्यपाल के पद और गोपनीयता की ली शपथ। Jharkhand के नवनियुक्त राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन को Jharkhand हाई कोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश अपरेश कुमार सिंह ने शनिवार को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। गेरुआ रंग का कुर्ता धारण कर पहुँचे राज्यपाल ने शपथ लेने के बाद सभी का अभिवादन स्वीकार किया एवं इस दौरान उपस्थित लोगों को नाश्ते के लिए आमंत्रित किया। बता दें, हाई टी के बाद राज्यपाल सीधे मंच पर आए और वहां पहले से मौजूद मीडिया कर्मियों को संबोधित करते हुए कहा है कि हमारा मूल मकसद Jharkhand का विकास है। राज्यपाल ने कहा है कि विकास के बगैर गरीबी का विनाश, गरीबी का खात्मा नहीं हो सकता। उन्होंने कहा है कि राज्य से गरीबी के खात्मे के लिए विकास से बेहतर कोई उत्तर नहीं है। यही कारण है कि हम लोग आपस में मिलकर स्वास्थ्य और आधारभूत संरचनाओं और आवासीय जरूरतों को पूरा करने के लिए सरकार प्रतिबद्ध है। बाबा मंदिर में उमड़ी श्रद्धालुओं की भीड़, तीन किलोमीटर शिव भक्तों की कतार। शिवरात्रि के मौके पर बाबा नगरी पूरी तरह से शिवमय हो गया है। शनिवार को बाबा भोले के दर्शन को शिव भक्तों की भीड़ उमड़ पड़ी। इस पावन मौके पर दिन के 11 बजे तक करीब साठ हजार शिव भक्तों ने बाबा भोले की पूजा की। वहीं देर शाम तक करीब एक लाख श्रद्धालुओं के जलार्पण करने की संभावना है। बता दें, बाबा मंदिर में अगर भीड़ बनी रही तो रात 10 बजे तक जलार्पण कराया जाएगा। शनिवार सुबह भक्तों की कतार बाबा मंदिर से करीब तीन किलोमीटर दूर बीएड कॉलेज पर तक पहुँच गई। शनिवार सुबह तीन बजकर पाँच मिनट पर बाबा भोले की विधिवत पूजा की गई। उसके बाद तीन पैंतालीस से बाबा भोले का पट आम लोगों के लिए खोल दिया गया।
Jharkhand सरकार का आगामी बजट तीन मार्च को वित्त मंत्री करेंगे पेश। Jharkhand सरकार आगामी वित्तीय वर्ष के वार्षिक बजट का आकार बढ़ाने की तैयारी में है। इस बजट में सरकार रोड कनेक्टिविटी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पेयजल और ग्रामीण विकास पर भी जोर देने वाली है। बता दें, इन दिनों Jharkhand सरकार वित्तीय वर्ष 2023-24 के वार्षिक बजट को अंतिम रूप देने में जुटी हुई है। आगामी तीन मार्च को Jharkhand विधानसभा के पटल पर वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव नए वित्तीय वर्ष का वार्षिक बजट पेश करेंगे। राज्य सरकार के इस नए बजट में क्या कुछ खास होगा, बता दें, वित्त विभाग के द्वारा तैयार की जा रही इस वार्षिक बजट में जहां बजट आकार बढ़ाने की तैयारी है, वहीं रोड कनेक्टिविटी के साथ साथ शिक्षा, स्वास्थ्य और ग्रामीण विकास पर सरकार का जोर रहेगा। बाईस तेईस चालू वित्तीय वर्ष का वार्षिक बजट एक लाख एक हज़ार एक सौ एक करोड़ का है, जबकि इससे पहले के वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस का वार्षिक बजट इक्यानवे हज़ार दो सौ सतहत्तर करोड़ रुपए का था। भाजपा ओबीसी मोर्चा की बैठक में नेताओं ने की मंत्रणा। भाजपा ओबीसी मोर्चा की बैठक में राज्य की हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर निशाना साधा गया। इस दौरान भाजपाइयों ने कहा है कि राज्य सरकार को पिछड़ों की फिक्र नहीं है। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार जब से केंद्र में आई है, पिछड़ों और शोषित वर्गों के लिए काम हो रहे हैं। बता दें, भारतीय जनता पार्टी ओबीसी मोर्चा कार्य समिति की बैठक सगुन बैंक्वेट हॉल चिरौंदी में अमरजीत यादव की अध्यक्षता में हुई। इसमें सर्वप्रथम भारत माता दीनदयाल उपाध्याय और श्यामा प्रसाद मुखर्जी की तस्वीर पर पुष्प अर्पित कर नमन किया गया। इस मौके पर राज्यसभा सांसद सह प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा कि वर्तमान Jharkhand सरकार पिछड़ी जाति की घोर विरोध है। आने वाले दिनों में Jharkhand की जनता सरकार को माफ नहीं करेगी। केंद्र की वर्तमान नरेंद्र मोदी की सरकार ने ओबीसी समाज को आगे बढ़ाने के लिए काफ़ी कुछ किया है। अनुबंध कर्मियों की हड़ताल जारी। Jharkhand विधानसभा सत्र से पहले अनुबंध स्वास्थ्य कर्मी स्थानीय विधायकों को अपनी समस्याओं से अवगत कराएंगे। जिला कमेटी के माध्यम से विधायकों को ज्ञापन सौंप कर मामले को विधानसभा में उठाने की मांग करेंगे। बता दें, बीते तैंतीस दिनों से अनुबंधित पारा चिकित्सा कर्मी अपने स्थानीयकरण की मांग को लेकर राजभवन के समक्ष धरना पर हैं। जी ट्वेंटी शिखर को लेकर Ranchi में केंद्रीय मंत्री ने शुरू किया सिग्नेचर कैंपेन। Jharkhand में दो दिवसीय जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से पूर्व केंद्रीय संचार ब्यूरो ने यहां शनिवार को एक सिग्नेचर कैंपेन शुरू किया है। इस कैंपेन का शुभारंभ केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन ने अपना पहला हस्ताक्षर कर किया। बता दें, वे Jharkhand के नए राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने यहाँ पहुंचे थे। दरअसल Ranchi में दो और तीन मार्च को दो दिवसीय जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन होने वाला है। इसमें देश विदेश के करीब 170 प्रतिनिधि भाग लेने आ रहे हैं। इस प्रतिनिधियों को दो होटलों में ठहराया जाएगा। पहले दिन Ranchi में ही बैठक होगी, वहीं दूसरे दिन सभी प्रतिनिधियों को पतरातू लेक घुमाया जाएगा।
Jharkhand सरकार बोर्ड परीक्षा टॉपर्स को देगी तीन तीन लाख रुपए। दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा में टॉप करने वाले छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी है। बता दें, सरकार की ओर से टॉपरों को तीन तीन लाख रुपए का इनाम देने की घोषणा कर दी गई है। यह घोषणा Jharkhand सरकार ने की है, जिसके अनुसार राज्य के सभी बोर्ड के टॉपर्स को तीन तीन लाख रुपए की इनामी राशि दी जाएगी। Jharkhand सरकार की कैबिनेट ने इस संबंध में मंजूरी दे दी है। मानव संसाधन विकास मंत्री जगरनाथ महतो ने इस संबंध में घोषणा करते हुए कहा है कि सभी जेएससी, सीबीएसई एवं आईसीएसई बोर्ड के टॉप तीन स्थान हासिल करने वाले छात्रों को पुरस्कार और सम्मान दिया जाएगा। Ranchi में यातायात नियम तोड़ने वालों पर सख्त कार्रवाई। Ranchi में यातायात नियम तोड़ने वालों के घर चालान भेजा जाएगा। इसको लेकर Ranchi पुलिस ने सभी चौक चौराहों पर सीसीटीवी कैमरा लगा दिए हैं। अगले महीने से नई व्यवस्था शुरू होने की संभावना है। बता दें, Ranchi जिले में ड्राइव के दौरान फोन पर बात करते, बाइक पर ट्रिपल सवार, बिना हेलमेट ड्राइव करते या फिर बिना सीट बेल्ट लगाए कार चलाते हैं तो सावधान हो जाए। इसकी वजह है कि ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने वालों को ट्रैफिक पुलिस के जवान रोकेंगे नहीं। संबंधित धाराओं के साथ चालान आपके घर पहुंच जाएगा। सहायता राशि बढ़ा दी मगर गंभीर रोगों को नहीं किया शामिल। मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी इलाज योजना के तहत सहायता राशि भले ही बढ़ाकर दोगुना कर दी गई, लेकिन कई गंभीर रोग इसमें शामिल नहीं हैं। इससे गरीब मरीजों को परेशानी होती है। इस योजना के तहत इक्कीस तरह की बीमारियों को शामिल किया गया है, जिसके मरीजों को अधिकतम दस लाख की सहायता राशि राज्य सरकार उपलब्ध कराती है। लेकिन heart, kidney, appendix, plastic surgery, brain tumour, serious head injury सहित अन्य कई बीमारियों को इसमें शामिल नहीं किया गया। बता दें, पूर्वी सिंहभूम में इस योजना के तहत दिसंबर 2022 तक दो सौ तिहत्तर मरीजों को सरकार की ओर से पाँच करोड़ उनतीस लाख इक्यानवे हजार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की गई। मेडिकल बोर्ड द्वारा मरीज की आवश्यक जांच के बाद उन्हें इलाज के लिए सहायता राशि उपलब्ध कराई जाती है। विभाग ने सारे लंबित आवेदनों का निपटारा कर दिया है। हजारीबाग ओपन जेल में 16 बंदी परिवार सहित रह रहे। Jharkhand के पहले और एकमात्र ओपन जेल हजारीबाग में 16 बंदी परिवार सहित रह रहे हैं। कुल चौंतीस लोग यहाँ हैं। मुख्य धारा से विमुख हो चुके लोगों को फिर से मुख्य धारा में लाने के लिए सरकार की ओर से ओपन जेल हजारीबाग में 18 नवंबर 2013 से रखने की व्यवस्था की गई। इसका मुख्य उद्देश्य उग्रवाद और अपराध की राह से लौटने वाले के लिए पारिवारिक माहौल देना रहा है। पिछले साढ़े नौ साल से इस जेल से कई लोगों में बदलाव की पहल शुरू हुई है।
लातेहार में टोरी शिवपुर रेलवे लाइन निर्माण साइट पर गोलीबारी। Jharkhand के लातेहार जिला के चंदवा में रेलवे लाइन निर्माण साइट पर गोलीबारी हुई है। शनिवार शाम को हुई इस घटना के बाद से वहां काम कर रहे लोगों में दहशत है। साइट पर काम कर रहे कर्मचारियों ने बताया है कि मिट्टी काटने के काम में लगी पोपलेन पर अज्ञात लोगों ने शाम में गोली चलाई। किस्मत अच्छी थी कि किसी को गोली नहीं लगी। बता दें, लातेहार जिला के टोरी से शिवपुर तक थर्ड रेल लाइन का निर्माण कार्य चल रहा है। साई कृपा कंपनी को यह काम आवंटित हुआ है। जरी गांव स्थित साइट पर ओवरब्रिज के समीप शाम दो अज्ञात अपराधियों ने मिट्टी कटाव कर रहे पोपलेन पर गोली चलाई है। देवघर शिव बारात में शामिल होने अभिनेत्री भाग्यश्री और मनोज तिवारी पहुंचे। महाशिवरात्रि पर शनिवार को बैद्यनाथ धाम की धरा पर देवतुल्य श्रद्धालुओं का जन सैलाब उमड़ पड़ा। बाबा का जलार्पण करने के लिए श्रद्धालु सुबह तीन बजकर पचास मिनट से ही कतारबद्ध होकर अपने होल्डिंग पॉइंट में विश्राम कर रहे थे। ऐसे में लाखों की संख्या में आए श्रद्धालुओं की सुविधा और सुरक्षा के लिए जिला प्रशासन पूर्व से ही होने वाली अप्रत्याशित भीड़ को लेकर चौकस थी। संपूर्ण रूट लाइन के साथ साथ बीएड कॉलेज क्यू कॉम्प्लेक्स, नाथबाड़ी व मंदिर प्रांगण में कतारबद्ध कंवरियों के लिए सुविधा के व्यापक इंतजाम किए गए हैं। पेयजल, साफ सफाई, चिकित्सा सुविधा, बायोटॉयलेट और लाइट के साथ साथ इसके भक्ति भजन को जगाने रखने के लिए पूरे रूट लाइन में शिव धूम बजाने की व्यवस्था की गई। वहीं शिव बारात में शामिल होने भोजपुरी के सुपरस्टार और भाजपा सांसद मनोज तिवारी एवं प्रसिद्ध अभिनेत्री भाग्यश्री देवघर पहुंचे। तीन सूत्री मांगों को लेकर आईआईटी आईएसएम के शोधार्थियों का प्रदर्शन। देश भर के आईआईटी में रिसर्च स्कॉलर फेलोशिप बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। इसी क्रम में अखिल भारतीय शोधार्थी संघ के आह्वान पर आईआईटी आईएसएम में सेंट्रल लाइब्रेरी पर भी बड़ी संख्या में रिसर्च स्कॉलर ने एकेडमिक बिल्डिंग के समक्ष प्रदर्शन किया। रिसर्च स्कॉलर ने फेलोशिप बढ़ोतरी समेत तीन सूत्री मांग रखी। शोध छात्रों का कहना था कि प्रत्येक चार वर्ष में विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग का दरवाजा खटखटाना पड़ता है। अभी विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के सचिव की ओर से कोई भी आधिकारिक ज्ञापन जारी नहीं हुआ, जबकि देश भर के शोध छात्र छह महीने से इंतजार कर रहे हैं। कृषि विधेयक के खिलाफ कारोबारियों की हड़ताल स्थगित। Jharkhand राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक 2022 के खिलाफ कारोबारियों की हड़ताल स्थगित कर दी गई है। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख एवं मुख्यमंत्री के सचिव विनय चौबे का सकारात्मक आश्वासन मिला है। इसके आलोक में हड़ताल स्थगित करने का निर्णय लिया गया। चैम्बर अध्यक्ष किशोर मंत्री ने कहा है कि इस विधेयक के प्रभावी होने से कृषि, कृषि आधारित उद्योगों व व्यापार जगत एवं गरीबों के बीच भ्रष्टाचार का बोलबाला बढ़ जाएगा। इस दौरान प्रतिनिधिमंडल ने शुल्क को शून्य करने की बात कही। इस पर कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने वायदा किया है कि Jharkhand चैम्बर की सभी मांगें मानी जाएगी, बिना चैम्बर की सहमति के नियमावली नहीं बनाई जाएगी।
सांसद खेल महोत्सव में विजेता खिलाड़ी हुए सम्मानित। सांसद खेल महोत्सव के दूसरे दिन शनिवार को खेल गांव में एथलेटिक्स एवं लॉन्ग जंप में प्रतिभागियों ने अपनी प्रतिभा दिखाई। सभी विजेताओं को मेडल देकर सम्मानित किया गया। बता दें, रविवार को समापन समारोह के मुख्य अतिथि राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन होंगे। दोपहर दो बजे खेल समारोह संपन्न होगा। गर्ल्स एथलेटिक्स 100 मीटर दौड़ में आरती कुमारी मोराबादी से हैं को प्रथम स्थान, वहीं उर्मिला कुमारी मोराबादी को दूसरा स्थान, जबकि तीसरे स्थान पर धुरवा की सरिता कुमारी रही है। वहीं 400 मीटर दौड़ में प्रियंका ओरमांझी के प्रथम, वहीं वर्षा कुमारी खिलाड़ी दूसरे स्थान पर, जबकि तीसरे स्थान पर मोराबादी की आरती कुमारी रही हैं। एचईसी और जेएससीए के बीच जमीन विवाद फिर शुरू। एचईसी व Jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के बीच एक बार फिर विवाद शुरू हो गया है। शुक्रवार को जेएससीए के अधिकारियों कर्मचारियों ने शालिग्राम बाजार रोड से स्टेडियम जाने वाली वाईएमसीए स्थित सड़क के पास एचईसी की जमीन पर कब्जा करने का प्रयास किया। जेएससीए के लोग जेसीबी मशीन व मजदूर की मदद से जमीन पर समतलीकरण कर रहे थे। इधर जैसे ही इसकी सूचना एचईसी प्रबंधन को मिली, तत्काल कुछ लोग वहां पहुंचे और काम बंद करा दिया। इसके बाद जेएससीए के पदाधिकारी एचईसी मुख्यालय पहुंचे और प्रबंधन के साथ बैठक की। सीएनटी एसपीटी एक्ट के कारण ऋण में हो रही परेशानी। सीएनटी एसपीटी एक्ट के कारण कई जरूरतमंदों को बैंक से ऋण नहीं मिल पा रहा है। इस एक्ट के कारण जनजातीय लोगों को आज भी गृह और कृषि ऋण नहीं मिल रहा है। इस परेशानी को देखते हुए राज्य सरकार इस एक्ट में सुधार को लेकर काम कर रही है। यह बातें वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने एसएलबीसी की बैठक के बाद आयोजित संवाददाता सम्मेलन में शुक्रवार को स्थानीय होटल में कही। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री का इस पर ध्यान है। यह बाधा बिहार सरकार के समय से चल रही है। पहले की सरकार ने इसे लेकर कोई खास काम नहीं किया है। वित्त मंत्री ने कहा है कि पिछले साल की तुलना में प्रदेश में सीडी रेशियो में सुधार हुआ है। दिसंबर 2022 तक सीडी रेशियो चौवालीस पॉइंट चार प्रतिशत रहा, जबकि मार्च 2023 तक यह उनचास से पचास प्रतिशत पहुंचने की उम्मीद है। रामगढ़ छावनी परिषद का चुनाव 30 अप्रैल को। रामगढ़ छावनी परिषद समेत देश की संतावन छावनी परिषद में 23 अप्रैल को चुनाव होंगे। भारत के राजपत्र में रक्षा मंत्रालय की ओर से 17 फरवरी को इसकी अधिसूचना जारी कर दी गई। गजट में लिखा गया है कि केंद्र सरकार छावनी अधिनियम 2006 की धारा 15 की उपधारा एक द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए तारीख 30 अप्रैल 2023 को ऐसी तारीख के रूप में निर्देशित करती है जिसमें छावनी बोर्ड में निर्वाचन होंगे।
उत्पाद विभाग ने 75 लाख की शराब जब्त की। Jharkhand और बिहार की सीमा पर स्थित पलामू जिला में उत्पाद विभाग की टीम ने शनिवार को छापेमारी कर 75 लाख रुपए मूल्य की शराब और शराब बनने में इस्तेमाल होने वाली स्पिरिट जब्त की है। उत्पाद विभाग की टीम जब कार्रवाई करने के लिए बभनडीह गांव पहुंची तो उसकी आंखें खुली रह गई। मिल के नीचे तहखाने में शराब की फैक्ट्री चल रही थी। टीम ने यहां से 220 लीटर के 40 ड्रम और 40 लीटर के 20 ड्रम बरामद किए हैं। तैयार शराब की करीब 400 पेटियां बंद बरामद हुई है। Ranchi में 5000 विद्यार्थियों की क्षमता वाली लाइब्रेरी। Ranchi विश्वविद्यालय परिसर में central coal field limited CSR की राशि से 5000 छात्र छात्राओं की क्षमता वाला पुस्तकालय बनाएगा। इसी प्रकरण में ईसीएल गोड्डा के महगामा में 300 बेड की क्षमता वाले आधुनिक सुविधायुक्त अस्पताल का निर्माण करेगा। इसके लिए दो महत्वपूर्ण एमओयू पर शुक्रवार को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन और कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी की उपस्थिति में Jharkhand मंत्रालय में हुआ। बता दें, सीसीएल Ranchi विश्वविद्यालय परिसर में करीब दो एकड़ भूमि पर लगभग बासठ पॉइंट चार तीन करोड़ की लागत से लाइब्रेरी का निर्माण करेगा। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.